असलाम लेकुल वर्स में आजमाद और ये पकोड़े और फ्रेंच फ्रैस वे फिंगर फ्रैस और चिड़िया लोगों की आवाज आरी बर्स की किनिचे आवाज आरी है बशूए वे बुीर निटछीर व्यूश्टे व्यूश्डबने झावाज वे घूवाज है आरी है विंदी वह वे पुमाज व्यूश्ड़र वे विर्स वे खिंदान आरी है और यह रड़ शर्वत आज मैंने कप में ही डाल लिए और ग्लास गंदा करें तो मैंने कप में ही डाल लिए रड़ शर्वत है और आज हमने पकोड़े बनाए हैं रोजोस नहीं खाते हम मैदा क्योंकि मैदे को पकोड़े पकते हैं बेसन से ये मैदे को इस्टमक को खराब करते हैं इसलिए रोजोस पकोड़े नहीं खाना चाहिए मैदा का पराठा भी रोजोस नहीं खाना चाहिए और बेसन भी रोजोस नहीं खाना चाहिए और बेसन भी रोजोस नहीं खाना चाहिए इसे पेट को आपके मैदे को इस टमक को खराब करता है इस देर अब वोईट क्या करें रोजोस नहीं खाये करें आज हमने बनाए हैं पकोड़े फुरूट्स खाया करें फुरूट्स अच्छी होती है सहत के लिए आपके पेट मैदे स्टमक के लिए अब मैं इजाज़त चारी हूँ क्योंकि अज़ान होने वाली है और आखर में मैं वही बात कहती हूँ सारे इनसानों का सारे जन्वर का बहुत सारा ख्याल लखें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलेगा जब तक लिए अल्ला हाफिस टाटा बाबाई और ये पर्स भी आ रहे हैं पलटके अल्ला हाफिस